आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, योगी जी से कहिए वो चर्बी गर्मी की बात मत करें, भर्ती की बात करें।
कितने साल से विधायक हैं आप?
यहाँ पर पंद्रह साल से विधायक।
अखिलेश की कम होती है तो कांग्रेस पार्टी जो जीती है उनको सीट दे देंगे। गैस सिलेंडर सर पे लेकर के स्मृति ईरानी घूम रही थी, प्याज की माला पहन के घूम रही थी, लेकिन आज कहाँ है?
वोट मांगने भी नहीं आए थे।
अच्छा, वोट मांगने भी नहीं आए।
नहीं।
बड़े ईमानदार विधायक हैं भाई, काम नहीं किया तो वोट मांगने भी नहीं आ रहे।
आज जो कह रहे हैं गाय के गोबर से आप उपले बनाइए, उससे रोजगार करिए, करोड़ों कमाइए, बताइए वो क्यों नहीं करवा रहे हैं? अपने बीजेपी भक्तों से करवाइए हूँ पहले। सात शब्द ऐसे हैं, हिंदू मुसलमान पाकिस्तान गाय गोबर मंदिर मस्जिद।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। इस वक्त हम जिला महाराजगंज में मौजूद हैं और इस विधानसभा और इस गांव का नाम इनसे ही पूछेंगे, क्योंकि महाराजगंज में आने के बाद रैंडम हम किसी भी गांव में लोगों से जाकर बातचीत कर रहे हैं तो ऑफ कैमरा हमने गांव का नाम भी पूछा लेकिन भूल चुके हैं। तो सबसे पहले बताइए गांव का नाम क्या है?
पिपरा बिशंबरपुर टोला गुजरपुरवा।
अच्छा, और विधानसभा का नाम?
तीन सौ पंद्रह।
तीन नहीं, विधानसभा का नाम फरंदा।
फरिंदा।
फरंदा।
हाँ।
तो ये बताइए कि युवा क्या सोच रहे हैं अब की बार चुनाव? मुझे लगता है अब चुनाव प्रचार खत्म हो गया, परसों जो है चुनाव है, तो क्या कुछ दिमाग में चल रहा है?
अब हम लोग अपनी सरकार चुनेंगे और हम लोग का भर्ती उर्ती नहीं निकल रहा है।
हाँ।
और ऐसी सरकार हमको नहीं पसंद है।
तो योगी जी की सरकार कैसी लगी पाँच सालों में?
नो नो प्रॉब्लम, नो ठीक है।
हैं?
नहीं ठीक है।
नहीं ठीक है?
नो।
क्यों नहीं ठीक है?
वैसे भर्ती उर्ती नहीं निकल रही है।
अच्छा।
उम्र भी ख़त्म हो रहा है।
मतलब इतना महंगाई बढ़ गया, गैस का दाम जो पहले छः सौ में पाँच सौ मिलता था, अब इतने समय एक हज़ार हो गया है।
हाँ। हाँ।
और उसके बाद से यहाँ पर मतलब जो यहाँ के विधायक हैं वो भी कोई काम नहीं किए हैं।
हाँ। हाँ।
यहाँ से मतलब कई साल से मतलब बंद था।
तो विधायक कितने साल से विधायक हैं यहाँ पर?
यहाँ पर पंद्रह साल से विधायक हैं बीजेपी से।
बीजेपी से। तो ये बताइए कितनी बार आते हैं गांव में हाल चाल पूछने जाने?
कभी नहीं आए हैं, कभी नहीं आए हैं।
कभी नहीं आए? तो वोट वोट मांगने आए थे?
वोट मांगने भी नहीं आए थे।
अच्छा, वोट मांगने भी नहीं आए।
नहीं।
तो बड़े ईमानदार विधायक हैं भाई, काम नहीं किया तो वोट मांगने भी नहीं आ रहे हैं?
नहीं नहीं सही है।
होंगे।
यहाँ को महंगाई बहुत ज़्यादा है। जो गैस चार सौ में मिल रहा था आज एक हज़ार में मिल रहा है।
अच्छा, महंगाई। हाँ, वो कह रहे टाइम के हिसाब से बढ़ गया रेट।
अब कौन सा टाइम है, बोलते हैं कि इंडिया में गैस है ही है, दो सौ में बिकना चाहिए तो अभी एक हज़ार में बेच रहे हैं।
हाँ। हाँ।
और जहाँ बम्बई में पाँच सौ साढ़े तीन सौ में लोग जाते थे, आज हज़ार रुपया भाड़ा टिकट हो गया है।
हम्म, तो महंगाई बढ़ गई है, अच्छे दिन ही आए मोदी जी वाले, अच्छे दिन ही आए।
हर चीज़ महंगा है, तेल इतना महंगा है। अब आ गए अच्छे दिन कि पंद्रह लाख देने के लिए बोले थे, पंद्रह पैसा आज तक नहीं आया है।
हाँ। तो इंतजार कर रहे हैं पंद्रह लाख, तो पंद्रह लाख का भी इंतजार है।
आया हो तो बतावे। हाँ, उनका हमसे कोई उम्मीद नहीं है कि वो कुछ करेंगे।
पंद्रह लाख का भी। अच्छा, उम्मीद ही नहीं है।
बस जो रोड थोड़ा बराबर था,
हाँ, आप बताइए, इधर आइए भैया, आप बताइए क्या माहौल है सरकार में?
जी इस बार
आपने देख लिया डबल इंजन की सरकार कैसी लगी ये बताइए।
जी जी। जी आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ इस बार महँगाई पे वोट सोच समझ कर वोट।
हम्म अच्छा, हाँ।
मोदी ने सपने दिखाए थे कि नौजवानों को हर साल दो करोड़ नौकरियाँ देंगे।
हाँ।
उन्होंने पाँच साल सात साल उनको हो गए कितने करोड़ नौकरियाँ दी आज सिलेंडर का दाम एक हज़ार ग्यारह सौ है।
हाँ। हम्म
उन्होंने कहा था कि हमारी सरकार आ गई महँगाई कम करेंगे। आज आप सरसों का तेल देखिए उसमें पचहत्तर रुपये था तो स्मृति ईरानी नाच रही थी। आज दो सौ रुपये लीटर स्मृति ईरानी कहाँ चली गई? गैस सिलेंडर सर पे लेकर के स्मृति ईरानी घूम रही थी प्याज की माला पहन के घूम रही थी लेकिन आज कहाँ है?
अच्छा अच्छा ये बताइए कि जिस तरीके से yogi adityanath का ये बयान, उन्होंने कहा कि 10 मार्च के बाद फिर से जो है वो अपराधियों पे कार्रवाई की जाएगी, बुलडोजर को मरम्मत के लिए भेज दिया गया है, तो इन सारी सभी बयानों किस तरीके से?
महँगाई पे नहीं बोल रही हैं। जी आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ योगी जी कहिए वो चर्बी गर्मी की बात मत करें भर्ती की बात करें। हमारे नौजवान बेचारे तड़प रहे हैं बम्बई दिल्ली से आकर के बेरोजगार मछली बेच रहे हैं रिक्शा चला रहे हैं वो चर्बी की बात करते गर्मी की बात करते हैं और भर्ती की बात क्यों नहीं करते हैं? भर्ती की बात करें अगर बीजेपी वालों से कह दे सात शब्द ऐसे हैं हिंदू मुसलमान पाकिस्तान गाय गोबर मंदिर मस्जिद पे रोक दिया जाए वो दस मिनट नहीं बात कर पाएँगे। किसी भी बीजेपी प्रवक्ता से मैं उनसे डिबेट करने को तैयार हूँ मैं भी एक शिक्षक हूँ। आज छह जी टीचिंग करते हैं। छह साल से ये मोदी जी ने सिर्फ़ मदरसों में आतंकवादी पकड़ रहे हैं। जो आज बलात्कारी था राम रहीम गुरप्रीत राम रहीम सिंह आज जेड प्लस सुरक्षा लेकर घूम रहा है उनको नहीं पूछ रहे हैं। आज मदरसों में सिर्फ़ आतंकवादी पकड़ रहे हैं। क्या मंदिर और मस्जिद से विकास होगा? मंदिर मस्जिद से हमको रोज़गार मिलेंगे?
चुनाव के वक्त चुनाव के वक्त देखा जाता है कि जातिवाद में उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वोटिंग चलती है, तो चुनाव से पहले क्या मानते हैं कि जो युवा बात कर रहे हैं बेरोजगारी की, जो बात कर रहे हैं शिक्षा की, वो चुनाव से पहले जातिवाद में बटेगा या फिर जो मुद्दे सोचे हैं बेरोजगारी को उसे वोट करेगा?
देखिए बीजेपी चुनाव का जब समय आता है ये बीजेपी सरकार ऐसी है मंदिर मस्जिद पर जात धर्म पर गाय गोबर पर राजनीति करती है। ये बीजेपी की सरकार कहती है युवाओं को पकौड़ा तले जो बी एम ए करके पकौड़ा तलेगा ये गाय गोबर में लड़ा रही है जात धर्म में लड़ा रही है हिंदू मुसलमान में लड़ा रही है। इस समय जब चुनाव आता है तुरंत पाकिस्तान में आतंकवादी आ जाते हैं। चुनाव खत्म पाकिस्तान चले जाते हैं आतंकवादी। जब चुनाव आता है अब मंदिर उनका समाप्त हो गया मंदिर बन गया। चुनाव से पहले कहा था कि अयोध्या बन गया अब मथुरा काशी बाकी है। अब उनके पास कोई मुद्दा बचा नहीं है। सिर्फ़ उनके पास मुद्दा जात धर्म नफरत फैलाने की बात है। अब वो सिर्फ़ मस्जिद की बात करेंगे मंदिर की बात करेंगे आतंकवाद की बात करेंगे। योगी जी के पास इतने केस इतने मुकदमे हैं। उन्होंने खुद मुख्यमंत्री होते हुए अपना केस मुकदमा वापस लिया। कौन से मुख्यमंत्री हो सकते हैं?
अच्छा ये बताइए कि उत्तर प्रदेश को कहीं ना कहीं सेमीफाइनल भी माना जाता है कि भाई केंद्र की सत्ता को अगर तय करना है तो उत्तर प्रदेश को जाना होगा, क्योंकि जिसकी बहुमत सरकार में होगी कहीं ना कहीं उसका जो है लोकसभा में भी बहुमत आ सकता है। तो क्या मानते हैं कि अखिलेश यादव विपक्ष में मुख्य चेहरे के तौर पे हैं, मायावती जी हैं, congress है, ये सभी मिलकर फाइट कर पाएँगे?
जी इस वक्त जो मुद्दा है ये जनता लड़ रही है। एक जनता अखिलेश जो लड़ रहे हैं जनता लड़ अखिलेश नहीं लड़ रहे हैं।
अच्छा,
उनके पास बाहुबली है पैसा है। अभी देखा गया है अभी जस्ट स्ट्रांग रूम में ताला तोड़ा गया है। अभी जस्ट न्यूज़ चल रहा है। इसी इनकी सरकार है ज़बरदस्ती दबंगई चल रही है। मोदी जी सपने दिखाते हैं। मोदी जी की डिग्री खुद फर्जी है।
ये जो गृह मंत्री देश के बने हुए हैं तड़ीपार जी, ये कहते हैं बारहवीं के बाद इंटर कर लो, मैं आपको लैपटॉप दूंगा, स्मार्टफोन दूंगा। जो गृह मंत्री बना हुआ है उसको खुद नहीं पता कि बारहवीं के बाद इंटर किया था क्या किया जाता है, तो गृह मंत्री कैसे बने हुए हैं?
सरकार के प्रति काफी गुस्सा आ गया है।
बिल्कुल गुस्सा है, नौजवान बेचारे हैं। हम भी टीचिंग करते हैं, एस पी क्यू एम योजना में अंतर्गत करते हैं, हमको अंठावन महीने से मानदेय नहीं मिली है, तो बताइए क्या करें?
हाँ। अच्छा, कितने शिक्षक हैं यूपी में ऐसे?
पच्चीस हजार शिक्षक हैं जी, जी नहीं मिला है, छप्पन महीने से तनख्वाह नहीं मिला।
पच्चीस हजार जिनको मिला नहीं है। अच्छा, एक शिक्षक भर्ती में भी घोटाले की बात चल रही है, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लेकर, तो क्या ये मुद्दा शिक्षक का जो है वो शिक्षक इस बार सोच के वोट करेंगे इन मुद्दों पे?
जी जी हाँ जी जी। देखिए, इनके सरकार में जो भी हुआ है, शिक्षक भर्ती हुआ, टेट भर्ती हुआ, पुलिस भर्ती हुआ है, सब घोटाले में हुआ है। जितने परीक्षाएं लीक सात साल में केंद्र सरकार में जो बैठी है, सारे पेपर लीक हुए हैं। ऐसी पहली सरकार है कि जो सारे पेपर लीक किए गए हैं। ये कौन सी सरकार है?
तो अब की बार सोच रहे हैं बदलाव।
बदलाव जरूरी है, रोजगार चाहिए।
अच्छा, तो yogi adityanath, yogi adityanath साढ़े तीन सौ की बात कह रहे हैं।
साढ़े तीन सौ कभी नहीं आएंगे। और अगर ईवीएम खत्म हो जाए और तीन सौ तीस नहीं बात छोड़िए, तीस की बात कम कर दीजिए, तीस ही नहीं पाएंगे।
अच्छा, तीस नहीं,
ईवीएम हटा दीजिए, ईवीएम पे चुनाव जीत रहे हैं वो।
प्रचार लगातार चल रहा है, तमाम बड़े नेता केंद्र से राज्य तक सभी आ गए हैं।
अभी देखिए काउंटिंग दिन चलेगा ना, एक मुख्यमंत्री यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश सिंह हैं, बत्तीस हेलीकॉप्टर घूम रहा है बीजेपी का, बत्तीस हेलीकॉप्टर घूम रहा है, अकेला अखिलेश सिर्फ अकेले घूम रहे हैं। बताइए, उनके बीजेपी के पूरे जितने सोलह राज्य में, बाईस, बीस राज्य में मुख्यमंत्री हैं, बीस राज्य के मुख्यमंत्री, गृह मंत्री जितने भी हैं, सब आकर के अखिलेश के पीछे पड़े हुए हैं, एक मुख्यमंत्री के पीछे पड़े हुए हैं।
हाँ, देखिए तमाम यूपी के ऐसे मुद्दे, छो-, छोटे बड़े मुद्दे जिनको लेकर लोग वोट करेंगे, जिसको सोचकर लोग ईवीएम का बटन दबाएंगे। और चुनाव से पहले, वोटिंग से पहले क्या कुछ छठे फेज के जो वोटर हैं उनका कहना है, आप बता दीजिए, आप क्या काम करते हैं?
हम तो भैया अभी पढ़ाई करते हैं, इस बार मेरा बीए फर्स्ट ईयर है।
हाँ। हाँ।
अब यही सोच के पढ़ाई कर रहे हैं कि अगर अखिलेश भैया की सरकार आएगी तो हम लोग कुछ आगे पढ़ाई किया जाएगा, नहीं तो इनके सरकार में तो भैया पढ़ाई एकदम बंद।
हाँ। अच्छा, क्यों बंद हो गया?
क्योंकि इनके सरकार में ना कोई भर्ती है, ना कोई मतलब रोज़गार का तो कोई नाम ही नहीं है।
हाँ।
जहाँ भी देखो सब बेचारे बेरोजगार पड़े हैं, तो क्या करेंगे पढ़ाई।
हाँ, तो इसलिए डीमोटिवेट हो गए हैं, हैं?
जी भैया,
तो ये बताइए कि भर्ती को लेकर जिस तरीके सरकार ने कही थी कि भाई साल में सत्तर लाख रोजगार, बहुत सारे वादे किए गए थे, धरातल पर कितना दिखाई दिया?
कुछ नहीं दिखाई दे रहा भैया, आप ही बता दीजिए।
नहीं दिखाई दे रहा। अच्छा, स्थानीय विधायक बता रहा तीन बार से हैं, मुझे लगता है बारह पंद्रह पंद्रह साल हो गए उनको, तो कितनी, कितना किया है क्षेत्र में काम?
अब क्षेत्र में काम क्या किए हैं, वो वो तो ठेकेदार हैं, बस उनको केवल रोड दिखाई देता है।
हाँ।
जहाँ भी देखिए बस केवल उनको रोड का काम दिखाई देता है, बाकी तो कुछ है ही नहीं है। क्योंकि वो रोड बनवाएंगे वो खुद ठेका लेंगे और उसी से अपना पैसा कमा।
अच्छा, अपने ही फंड पास करे खुद ही ठेका में लेते हैं?
उनका भतीजा।
जी देखिए, वो कई बार से यहाँ से विधायक हुए हैं।
हाँ।
वो जब भी जीतते हैं यहाँ फाइट में कांग्रेस से वीरेंद्र चौधरी रहते हैं। पिछली बार उन्नीस सौ पचासी वोट जीते थे, इसके पहले बाईस सौ पंचानवे वोट से जीते थे। इस बार कड़ी टक्कर दे रहे हैं वीरेंद्र चौधरी, यहाँ से पूरी एड़ी चोटी लगा दिए हैं।
यहाँ से हालत ख़राब उनका है। इस बार से पूरी उम्मीद है कि यहाँ से पंजाब निशान जो वीरेंद्र चौधरी जी हैं यहाँ चुनाव जीतेंगे। बहुत फाइट कर रहे हैं।
अच्छा, मतलब यहाँ लग रहा है पंजाब और प्रदेश में आपको akhilesh yadav, तो दोनों।
जी अखिलेश अखिलेश जी।
अच्छा, ये लगता है कि चुनाव में कहीं ना कहीं अगर फाइट लास्ट में तगड़ी हुई तो दोनों पार्टियां एक साथ जा सकती हैं, या कौन-कौन सी पार्टियां साथ में आ सकती हैं?
देखिए
चूंकि आप शिक्षक हैं और तमाम मुद्दे बोल रहे हैं, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ।
जी जी देखिए, अगर ये सरकार जो बहुमत से कम आंकड़े होते हैं, सरकार बनाने के 202 सीट चाहिए। अगर बहुमत कम होता है तो अगर अखिलेश की कम होती है तो congress पार्टी जो जीती है उनको सीट दे देंगी प्रियंका जी। अगर बहन मायावती जी जो हैं, जो कह रही हैं पहले से वो हैं, कह रही हैं अगर हमारी सर, हम सरकार में बीजेपी के साथ बनाएंगे, फिर बाद में कहती हैं हम संन्यास ले लेंगे लेकिन हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे।
हाँ, हाँ,
उम्मीद है पूरी है कि बीजेपी के साथ ये मायावती जी जाएंगी।
अच्छा, तो लगता है कि पहले से भैया जा सकती है।
हाँ जा सकती हैं, बिल्कुल जा सकती हैं। इसमें
उन्होंने कहा एक समाजवादी पार्टी को हराने के लिए जरूरत पड़ी तो।
हराने के लिए प्रत्या हाँ, उन्होंने कहा समाजवादी को हराने के लिए भाजपा को जिताइए, उन्होंने बयान अपनी दी है।
हाँ, चलिए ठीक है, आप बताइए। सुन लिया बहुत देर है तो विधायक जी, विधायक जी के हाँ
कौन सा? हाँ सुन लिए हैं। विधायक जी तो मतलब यहाँ पर रोड बनवाते हैं, फिर उसके बाद से उसका फिर रिपेयरिंग करवाने लगते हैं छः महीने के बाद।
हाँ हाँ
उसके बाद से यहाँ पर मिल जो बंद है, कह रहे थे मतलब हमारा केंद्र में मतलब केंद्र में सरकार है, राज्य में नहीं है, तो हम कैसे चालू करवाएं।
हाँ हम्म
अब केंद्र में भी सरकार बन गई, राज्य में भी बन गई, उसके बाद भी नहीं मतलब चालू हुआ।
हाँ तो विधायक जी के यहाँ जाइए, बोले भैया विधायक जी आपने वादा किया था, काहे काम नहीं कर रहे भैया?
अरे तो कहते हैं, मगर वो कहते हैं फंड ही नहीं है, कहाँ से करें।
हाँ अच्छा, तो बोले सरकार प्रदेश में आपकी है।
तो मतलब मुद्दा भी वहाँ पर नहीं उठाते हैं कभी, कोई कहने से कोई फ़र्क उनको नहीं पड़ती है।
हाँ चलिए भैया, देखिए ये महाराजगंज के, हाँ
थोड़ा सा भाई किसानों का मुद्दा बहुत यहाँ है। हमारे बेचारे किसान जो यूपी में बहुत मुद्दा है, ये जो गाय छुट्टे सांड हैं, योगी जी के लड़के सांड जो घूम रहे हैं, रात में बेचारे किसान सो नहीं पाते हैं, रात भर खेत की रखवाली करते हैं, कितनों भी तारबंदी करिए लेकिन वो सांड खेत में घुस जाते हैं।
हाँ यूपी में, हाँ
उनके विधायक जी के पास इतना फंड नहीं है कि जंगल के किनारे तारबंदी करवा दें। ये बेचारे बताइए बुढ़े बुढ़े हैं, रात भर दौड़ते हैं, तारते हैं, हरैया लेकर लाठी डंडा डालते हैं। बहुत बड़ी मुद्दा किसानों का यहाँ है।
हाँ
उन्होंने मोदी जी कहा था किसानों की आय दुगुनी करेंगे, लेकिन उनके जो
वो कह रहे हैं, अभी मोदी जी ने एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि हमें नहीं मालूम था कि उत्तर प्रदेश में जो समस्या है आवारा पशुओं के, इसका समाधान जल्द से जल्द निकाला जाएगा।
ये बताइए, ये बताइए, हाँ देखिए वो कहें एक देश के प्रधानमंत्री को शर्म आनी चाहिए इस तरीके बयान दे करके।
उन्होंने बोला गोबर बेचिए उसका आप पालिए।
आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप बताइए इस तरह बयान दे आपको शर्म आनी चाहिए कि हमें पता नहीं समस्या क्या है उत्तर प्रदेश में है, उनको नहीं पता है। आज जो कह रहे हैं गाय के गोबर से आप उपले बनाइए, उससे रोजगार करिए, करोड़ों कमाइए, बताइए वो क्यों नहीं करवा रहे हैं?
हाँ
अपने बीजेपी भक्तों से करवाइए हो पहले।
एक कोई मुद्दा हुआ है, इससे रोजगार मिलेगा। हाँ आज बेचारे नौजवान जितने सऊदी, बम्बई, दिल्ली से आकर के यहाँ पर अपना रोजी जीवन यापन चला रहे हैं, किस तरीके से चला रहे हैं। कोरोना के समय देखिए अब क्या माहौल था, उस समय उनके पास गाड़ियाँ नहीं थी लाने के लिए, आज उनके पास बत्तीस हेलीकॉप्टर टहल रहे हैं।
चलिए भैया देखिए ये युवा है और ये युवा के मुद्दे हैं और इन्हीं मुद्दों पर जो है युवा वोट करने वाले हैं। चौथे चरण, पांचवें चरण, छठे चरण लगातार हम इस एरिए में हैं, अवध और इसके बाद अब पूर्वांचल की तरफ। अब छठे चरण के बाद क्या कुछ माहौल बन रहा है वो भी लगातार दिखाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।